हेलो फ्रेंड्स, हम आज कक्षा ग्यारहवीं के NCERT का पहला इकाई पढ़ रहे हैं, रसायन विज्ञान की कुछ मूल अवधारणाएँ। देखिए, इसके इंग्लिश मीडियम में भी मैंने पढ़ाया है। अगर आप इंग्लिश के स्टूडेंट हैं तो आप उस मीडियम के वीडियो से पढ़ लें, और हिंदी के हैं तो आप इस वीडियो से पढ़ें। दोनों मीडियम में मेरे अल्टरनेट वीडियोज़ आएंगे। आप जिस मीडियम के हो उस मीडियम में मेरी chemistry आप पढ़ सकते हो। इसी चैनल में दोनों अवेलेबल रहेंगे, ठीक है। तो आ, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं यहाँ पर पहले इकाई से। तो देखिए, रोआल्ड हॉफमैन, इन्होंने रसायन विज्ञान की परिभाषा दी। तो इन्होंने बताया कि रसायन विज्ञान न केवल तत्वों का अध्ययन है बल्कि तत्वों से बने हुए अणुओं का अध्ययन है। हमने अभी तक जितने तत्व खोजे हैं वो करीब करीब 105 106 के आसपास हैं। बाकी जो तत्व हैं 114 के आसपास आपको पीरियोडिक टेबल में आवर्त सारणी में मिलता है, लेकिन उसमें से ज़्यादा जो है 105 ही जो है प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं, बाकी जो है संश्लेषण किए गए हैं अप्राकृतिक तौर पे। तो रसायन विज्ञान अणुओं एवं उनके रूपांतरण का विज्ञान है। देखिए, मुख्यतः अणु होते हैं जो किसी पदार्थ को बनाते हैं और उसके रासायनिक और भौतिक गुणों को कंट्रोल करते हैं, नियंत्रित करते हैं। यह न केवल 100 तत्वों का विज्ञान है, अपितु उनसे निर्मित होने वाले असंख्य प्रकार के अणुओं का भी विज्ञान है। तो देखिए, रसायन विज्ञान में हम केवल 100 तत्वों का या 105 तत्वों का अध्ययन नहीं करते हैं, उनसे बने हुए अणुओं का मेन अध्ययन है। क्योंकि 100 या 105 तो केवल तत्व हैं, लेकिन जब हम उनसे अणु बनाते हैं, उनके बीच में रासायनिक क्रियाएं होती हैं, अणु बनते हैं, बंध बनते हैं, तो ये अणु जो है असंख्य प्रकार के बनते हैं, इसलिए असंख्य प्रकार के रासायनिक पदार्थ भी बनते हैं। तो हमको उनका अध्ययन करना है। ये डेफिनेशन जो है, ये परिभाषा जो है रोआल्ड हॉफमैन ने दिया था। विज्ञान को मानव द्वारा प्रकृति को समझने और उसका वर्णन करने के लिए ज्ञान को व्यवस्थित करने के निरंतर निरंतर प्रयास के रूप में देखा जा सकता है। तो देखिए, विज्ञान जो है एक अध्ययन है जिसमें हम प्रकृति और प्राकृतिक चीज़ों का अध्ययन करते हैं और वो कैसे बने हुए हैं, कैसे कार्य कर रहे हैं, वो कैसे हमको, हम उनको कैसे प्रभावित करते हैं, इन सब चीज़ों का अध्ययन हम विज्ञान में करते हैं। इसलिए विज्ञान को हम विभिन्न शाखाओं में बांट के रखते हैं, जिससे हमको समझ में आता है कि विज्ञान किस तरह से कार्य करता है, प्रकृति किस तरह से कार्य करता है। आपने अपनी पिछली कक्षाओं में जाना है कि हम प्रतिदिन प्रकृति में उपस्थित विभिन्न पदार्थों और उनमें परिवर्तनों को देखते हैं। आप कक्षा छठवीं से पढ़ते आ रहे हो कि दूध से दही कैसे बनता है, है ना, या जंग कैसे लगता है। विशेषकर आप कक्षा नौवीं से ये सब चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से पढ़े हो। तो आप बहुत सारे परिवर्तन अपने प्रकृति में, अपने आसपास आप देखते हो, जैसे दूध से दही का बनना, या लोहे में जंग लगना, या एल्कोहल का बनना, या एसिटिक अम्ल का बनना, है ना। तो इस तरह से आप विभिन्न पदार्थों के परिवर्तन को भी आप देखते हो, उनका निर्माण भी देखते हो, है ना, उनका फर्मेंटेशन भी देखते हो। जैसे दूध से दही बनना, तो देखिए दूध से दही कैसे बनता है आपको बता दें हम। दूध में सर्वप्रथम हम पहले से बना हुआ थोड़ा सा दही डालते हैं, उसको हम इनोक्यूलम या स्टार्टर कहते हैं। मतलब क्या करते हैं अपन कि पहले का जो दही है उसमें चूंकि बहुत सारे जीवाणु हैं जो दूध को दही में बदलने वाले हैं, वो जीवाणु पहले से उपस्थित हैं, उनको हम उठा के थोड़ा सा डाल देते हैं दूध में। अब वो जीवाणु बहुत तेज़ी से वृद्धि करते हैं वहाँ पर और दो परिवर्तन मुख्यतः करते हैं। एक तो दूध में होता है लैक्टोज शर्करा, उस लैक्टोज शर्करा को लैक्टिक अम्ल में बदल देता है, और दूसरा उसमें एक प्रोटीन होता है जिसका नाम है कैसीन प्रोटीन, जो दूध में घुलनशील अवस्था में है, घुला हुआ है इसलिए अलग से तैरते हुए नहीं दिखता आपको। उसको ये अघुलनशील और अवक्षेप के रूप में बदल देता है, जिसको हम कहते हैं कैल्शियम पैराकैसिनेट। तो दो परिवर्तन हुए, लैक्टोज शर्करा लैक्टिक अम्ल में बदल गया और कैसीन प्रोटीन जो है कैल्शियम पैराकैसिनेट में बदल गया, इसलिए दूध जो है दही में बदल गया। तो ये दोनों काम जो है उसमें आ, हमने जो दही डाला, थोड़ा सा जो बैक्टीरिया डाला हमने लैक्टोबैसिलस, उसके कारण से ये हुआ। लंबे समय तक गन्ने के रस को रखने पर उसमें सिरका का बनना, देखिए सिरका कैसे बनता है, सिरका में एसिटिक अम्ल होता है। एसिटिक अम्ल बनाने के लिए सबसे पहले आपको कोई प्रकार का शुगर लेना पड़ेगा। शुगर से सबसे पहले आप ईस्ट का प्रयोग करके एल्कोहल बनाते हो, फिर उस एल्कोहल में आप एसिटोबैक्टर एसेटाई जीवाणु को आप डालते हो। तो ये जो एसिटोबैक्टर एसेटाई जीवाणु है वो एल्कोहल को एसिटिक अम्ल में बदल देता है, और वही एसिटिक अम्ल होता है आपके सिरका में, जिसको हम विनेगर भी कहते हैं। अचार बनाने में, खट्टी चीज़ें बनाने में इसको यूज़ करते हैं, कुछ चीज़ों को साफ करने के लिए भी इसको हम प्रयोग कर सकते हैं। लोहे में जंग लगना, देखिए लोहे में जंग कैसे लगता है। पहली बात तो लोहा अगर शुद्ध रूप से एकदम प्योर है हंड्रेड परसेंट तो जंग नहीं लगेगा। लोहे में जंग उसकी अशुद्धियों के कारण से लगता है, जो उसमें कार्बन होते हैं या दूसरी चीज़ें होती हैं उनकी अशुद्धियां होती हैं। तो लोहा जब नमी के संपर्क में आता है और ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो उसमें फेरस ऑक्साइड का, फेरिक ऑक्साइड का एक लेयर बनने लगता है, आयरन ऑक्साइड, है ना। तो वो जो आयरन ऑक्साइड का लेयर है वही जंग होता है, जो धीरे धीरे पपड़ी के रूप में निकलते रहता है और लोहा धीरे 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 क्षीण होते चले जाता है, पतला होते चले जाता है। आ, ये परिवर्तनों के कुछ ऐसे उदाहरण हैं जिन्हें हम बहुत बार देखते हैं। तो ये हमारे दैनिक जीवन में दिखने वाली चीज़ें हैं जो आप हमेशा देखते रहते हैं। सुविधा के लिए विज्ञान को विभिन्न शाखाओं जैसे रसायन विज्ञान, भौतिकी, जीव विज्ञान, भूविज्ञान आदि में वर्गीकृत किया जाता है। ये जो भूविज्ञान है, जिसको आप जियोलॉजी भी कहते हैं, इसमें हम क्या करते हैं कि जो ज़मीन में, सॉइल में जो चीज़ें पाई जाती हैं, चाहे वो पत्थर के प्रकार हैं या आ, कोई दूसरी चीज़ें हैं, मान लो कोई फॉसिल वगैरह है, तो उन सब चीज़ों का अध्ययन हम विज्ञान में करते हैं। तो हम विज्ञान को बहुत सारी शाखाओं में बांटे हुए हैं। ये तो आप जो साइंस पढ़ते हो ना उनमें से शामिल हैं।
इसके अलावा हम पॉलिटिकल साइंस, सोशल साइंस, ये सब सभी को भी साइंस बोल देते हैं, क्योंकि उसमें भी कहीं ना कहीं विज्ञान छुपा हुआ है, उसमें भी कहीं ना कहीं इस टाइप की जानकारियां छुपी हुई हैं। विज्ञान की वह शाखा जिसमें पदार्थों के संश्लेषण, संगठक, संगठन, गुणधर्म और अभिक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, रसायन कहलाता है। तो पदार्थ किस तरह से बनते हैं, संगठन का मतलब है वो किससे बने हुए हैं, वो संगठन है उसका। गुणधर्म क्या है, रासायनिक गुणधर्म, भौतिक गुणधर्म, और अगर वो किसी जीव से संबंधित है तो उसकी कहीं ना कहीं जैविक गुणधर्म भी रहेगा, जैसे प्रोटीन है, एंजाइम है। और अभिक्रियाओं का अध्ययन कि वो कौन सी रासायनिक अभिक्रिया करती है, किस टाइप की अभिक्रिया करती है, वो रेडॉक्स रिएक्शन करती है, उसमें ऑक्सीडेशन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, क्या हो रहा है, इन सब चीज़ों का अध्ययन हम रसायन विज्ञान में करते हैं। रसायन विज्ञान का विकास, देखिए अगर हम ऐसा समझ रहे हैं कि रसायन विज्ञान आज का विज्ञान है तो हम गलत समझ रहे हैं। हजारों सालों से विज्ञान है। ये अलग बात है कि जो आधुनिक रसायन विज्ञान है, जो 18वीं शताब्दी यानी कि सन 1700 से चालू हुआ है, वो भले ही आज का है, रिसेंट है, 2-3 सालों में डेवलप हुआ है, लेकिन हजारों सालों से हमारे देश में या दूसरे देशों में रासायनिक प्रक्रियाओं का उपयोग हमारे दैनिक जीवन में लोग करते रहे हैं। जैसे अभी आपने देखा दही का बनना, लोहे का जंग लगना, है ना, या फिर एसिटिक अम्ल का बनना, तो इस टाइप की अभिक्रियाओं का प्रयोग तो हजारों वर्षों से चला आ रहा है, लेकिन आधुनिक रसायन विज्ञान का विकास पिछले 2 से 300 सालों में हुआ है। रसायन जैसा कि आज हम इसे समझते हैं, बहुत पुराना विज्ञान नहीं है आज वाला। रसायन का अध्ययन केवल इसके ज्ञान के लिए नहीं किया गया है, अपितु यह दो रोचक वस्तुओं की खोज के कारण से उभरा। देखिए, रसायन विज्ञान को हम सिर्फ अपना नॉलेज बढ़ाने के लिए हमने डेवलप नहीं किया है, बल्कि शुरू से दो ऐसी चीजें हैं जिनकी खोज के लिए रसायन विज्ञान विकसित होता चला गया। और वो दो चीजें थी पारस पत्थर यानी पारस मणि, और दूसरा था अमृत, है ना। पारस जिसको फिलोसफर्स स्टोन भी कहा जाता है, पारस मणि एक ऐसा पत्थर है, ऐसा मणि है जिसके छू जाने से ही लोहा या तांबा जैसे धातु जो है वो सोने में बदल जाते हैं, ऐसा कहा जाता है। अब रियल में पारस पत्थर किसी के पास है या नहीं है ये तो भगवान ही जाने, लेकिन ऐसा होता है, ऐसा माना जाता है। तो उसकी खोज के लिए दूसरा अमृत। अमृत जो है सभी प्रकार की बीमारियों को खत्म कर सकता है और साथ में ये व्यक्ति को अमर बना सकता है। तो इन दो चीज़ों के लिए रसायन विज्ञान का विकास हुआ। तो पहला जैसे लिखा है पारस पत्थर, जो लोहे और तांबे जैसी धातुओं को सोने में बदल सकता है। दूसरा अमृत, जिससे अमरत्व प्राप्त होता है, लोग नहीं मरेंगे, बीमार नहीं पड़ेंगे। क्योंकि हमेशा से लोगों की चाहत रही है कि वो एक लंबी आयु जिए जिसमें कोई भी प्रकार की बीमारी ना हो, है ना, और वो मरे भी मत। तो ऐसे बहुत लोग सोचते हैं, इसलिए अमृत की खोज लोगों ने करना शुरू किया था। हमारे देश में एक <clears throat> वैज्ञानिक हुए जिनका नाम है नागार्जुन, आगे हम इसमें पढ़ने वाले हैं उनके बारे में।
कहा जाता है कि नागार्जुन ने अमृत बना लिया था, लेकिन उसका प्रयोग करने से पहले उनकी देवी माता जो जिनकी वो पूजा करते थे, उनका स्वप्न आया कि पुत्र यह जो है उपयोग करने लायक चीज़ नहीं है, <clears throat> आप इसको नष्ट कर दो। तो उनके कहने से उन्होंने फिर बाद में उसको नष्ट कर दिया, ऐसा कहा जाता है। हालांकि ऐसा कोई रिकॉर्डेड नहीं है, सिर्फ ये किंवदंतियाँ हैं जो लोगों के बीच में हैं, ठीक है। पुरातन भारत में लोगों को आधुनिक विज्ञान के उभरने से बहुत पहले से अनेकों वैज्ञानिक तथ्यों की जानकारी थी। तो ये तो हम जानते हैं कि भारत में इन सब चीज़ों की जानकारी लोगों को बहुत पहले से थी कि रासायनिक प्रक्रियाएं क्या होती हैं। वह उस ज्ञान का उपयोग जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में करते थे। जैसे हमने कहा ना कि अभी दही बनाते थे, एसिटिक अम्ल बनाते थे। रसायन का विकास प्रमुखतः 1300 से 1600 सीई में कीमिया, एल्केमी और औषध रसायन के रूप में हुआ। देखिए ये जो सीई लिखा है इसका मतलब है यहाँ पर कॉमन एरा, और कॉमन एरा का मतलब है आफ्टर डेथ, मतलब ईस्वी सन, ठीक है, common era, CE common era, ठीक है। और एक होता है बीसीई, तो इन दोनों का मतलब है, कॉमन एरा का मतलब है जो हम ईस्वी सन पढ़ते हैं, और बीसीई यानी बिफोर कॉमन एरा ये होता है ईसा पूर्व, जो हम सन 2020 में है ना, तो 2020 से पहले जो थे वो ईसा पूर्व थे, तो वो बीसीई के द्वारा दिखाए जाते हैं। और 2020 जो चल रहा है यहाँ से पूरा जो है, मतलब शुरू से लेकर 2020 तक ये पूरा एडी है, जिसको हम कॉमन एरा भी कहते हैं। तो 1300 से 1600 सी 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 कॉमन एरा, मतलब आज से करीब 400 से 700 साल पहले से इस रसायन विज्ञान का विकास चालू हुआ, जो कि एल्केमी। एल्केमी क्या है? ये एक प्रकार का रस विधा है, रस, रस, रस विज्ञान है, ठीक है। पहले जमाने में जो रसायन था उसको रस विद्या या जो है इस टाइप का एक शब्द है जिसका नाम है एल्केमी या कीमिया, ये कीमिया लिखा भी है, यस। तो रस विद्या के रूप में और औषध रसायन, जिसको अपन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कहते थे, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इसमें क्या पढ़ते हैं? इसमें ये पढ़ते हैं कि जीवन जीने के लिए कौन-कौन से रसायनें हमारे शरीर में काम करती हैं, और दूसरा कि जो रोग होते हैं वो किन रसायनों के कारण से होती हैं। इन दोनों चीज़ों को, मतलब कि जीवन और रोग के लिए कौन से रसायन जिम्मेदार हैं, वो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में यानी औषध रसायन में, और रस विद्या जो है इसमें सारे रसायनों के बारे में हम पढ़ते हैं। तो इन दोनों के विकास के लिए जो है रसायन विज्ञान का विकास हुआ। आधुनिक रसायन में 18वीं शताब्दी में यूरोप में कुछ एल्केमी परंपराओं के पश्चात आकार प्राप्त किया, जो यूरोप में अरबों द्वारा लाई गई थी।
अरब देश जो हैं, जैसे सऊदी अरब है, उधर ईरान, इराक है, सब अरब देश कहलाते हैं। वहाँ के लोग यूरोप में जाके बसे, जैसे कि ब्रिटेन है इसमें। तो उन्होंने वहाँ जो रस विद्या चली आ रही थी, वहाँ जो रसायन की जानकारी थी, उसको लेकर के वो यूरोप में आए। अब यूरोप वालों ने क्या किया, उसको अपने ढंग से रिसर्च करना चालू किया और ये जो आधुनिक रसायन विज्ञान है इसको वहाँ पर उन्होंने विकसित करना शुरू किया। दूसरी संस्कृतियों, विशेषकर चीनी और भारतीयों में अपनी अलग एल्केमी परंपराएँ थीं, जिसमें रासायनिक प्रक्रम और तकनीक की जानकारी अधिक थी। भारत में और चीन में जो पुरातन रसायन विज्ञान था वो बहुत विकसित प्रकार का था। हम तरह-तरह की औषधियों का निर्माण, तरह-तरह के पेय पदार्थों का निर्माण, कॉस्मेटिक्स का निर्माण हम प्राकृतिक चीज़ों से करते थे, रासायनिक प्रक्रमों द्वारा करते थे। यहाँ तरह-तरह की भट्टियों का प्रयोग होता था, है ना, और भी बहुत सारी चीज़ें जो है भारत में बनाई गई थी। जैसे एक एग्जाम्पल है महरौली स्तंभ, आपने सुना होगा, एक लोहे का खंभा है जो यहाँ कुतुब मीनार के पास है दिल्ली में, ठीक है। तो वो जो है अशोक, राजा अशोक जो थे, जो आज से करीब 2300-2400 साल पहले हुआ करते थे, उनके द्वारा बनवाई गई थी। अब सोचिए कि ढाई हजार साल पहले बनाई गई लोहे की स्तंभ जो है आज बिना जंग खाए, बिना जंग लगे वो खड़ी है। ऐसा इसलिए कि उस समय उन्होंने प्योरेस्ट फॉर्म में लोहे को बनाया था। आज हम प्योरेस्ट फॉर्म में लोहे को नहीं बना पा रहे हैं, जिससे उसमें जंग लगता है, और इसीलिए उसमें क्रोमियम, टीन वगैरह मिला करके हम स्टेनलेस स्टील बनाते हैं, और स्टेनलेस स्टील में फिर जंग नहीं लगता है हम, लेकिन प्योरेस्ट कार्बन नहीं बना पा रहे हैं। उस समय लोग बनाते थे। तो सोचिए कि कितना विकसित chemistry था उनके पास। पुरातन भारत में रसायन को रसायन शास्त्र, रसतंत्र, रस क्रिया अथवा रस विद्या कहा जाता था। अभी इसका बारे में मैंने आपको चर्चा किया था। देखिए, अगर आप आयुर्वेदिक कॉलेज में आयुर्वेदिक विज्ञान पढ़ोगे तो वहां पर आपको रसतंत्र आपको पढ़ने को मिलेगा, है ना, या रस विद्या पढ़ने को मिलेगा, रस क्रिया पढ़ने को मिलेगा। तो इस रस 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 को सुन के आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये जूस के बारे में कह रहा है, लिक्विड के बारे में कह रहा है। हमारे शरीर में कई प्रकार के लिक्विड होते हैं, प्लांट में कई प्रकार के लिक्विड होते हैं, उसकी स्टडी है, ऐसा लग रहा है, लेकिन नहीं। यहाँ पर रस का मतलब है रसायन, कि हमारे शरीर में, पादपों के शरीर में किस टाइप के रसायन पाए जाते हैं, है ना, और वो किस तरह से क्रियाएं करते हैं। इसका अध्ययन न सिर्फ आज बल्कि हजारों सालों से हमारे देश में किया जा रहा है, और उसी को रसायन, रसतंत्र, रसक्रिया, रसविद्या, ये सब नामों से जानते थे। अब इसमें क्या-क्या करते थे? इसमें धातु कर्म मतलब मेटलर्जी, मतलब क्या कि जो धातुएँ हैं, सोना, चांदी, लोहा, तांबा, इनको निकालने की प्रक्रिया। औषध विज्ञान यानी कि आपका मेडिसिन, जितने भी आयुर्वेदिक दवाइयां हैं। कांतिवर्धक, कांतिवर्धक मतलब ये जो फेस वगैरह में लगा करके जो चमक उत्पन्न करते हैं अपन, मतलब कॉस्मेटिक्स, ठीक है। कांच, रंजक, रंजक क्या, कलर करने वाली चीजें। हम कांच का भी कलर करते हैं और दूसरे चीजों का भी कलर करते हैं, जैसे कपड़े वगैरह रंगते हैं या कोई और चीजें रंगते हैं।
तो उन रंजकों का प्रयोग जो है सैकड़ों हजारों सालों से हमारे देश में इस्तेमाल किया जा रहा है। सिंध, ये आजकल जो है पड़ता है पाकिस्तान में। सिंध में मोहनजोदाड़ो और पंजाब में हड़प्पा में की गई योजनाबद्ध खुदाई से सिद्ध होता है कि भारत में रसायन के विकास की कहानी बहुत पुरानी है। देखिए मोहनजोदाड़ो आप नाम सुने होंगे, इसके बारे में एक फिल्म भी आई थी ऋतिक रोशन की। ये है आपके पाकिस्तान में, और उधर ही पंजाब पाकिस्तान एरिया में जो है हड़प्पा ये सब भी पाए जाते हैं। यहाँ खुदाई की गई। कब की खुदाई की गई? आज़ादी से भी बहुत पहले, 1855 के आसपास से खुदाई चल रही है, मतलब जब अंग्रेज जमाना था तब से। तो वहाँ पता है योजनाबद्ध तरीके से खुदाई की गई तो बड़े-बड़े शहर मिले जमीन में दफन किए हुए, दफन हुए, ठीक है। उन शहरों में जो है बढ़िया से घर जो बने हुए थे उनके अवशेष मिले, है ना, नालियों के अवशेष मिले और बहुत सारे चीज़ें मिली हमको, जिनमें मिट्टी के बर्तन और दूसरे धातुओं के बर्तन, धातुओं की वस्तुएं, मूर्तियाँ, बहुत सारी चीज़ें मिली। उनके अध्ययन से हमको पता चला कि उस समय जो आज से दो ढाई हजार साल पहले हुआ करते थे ये सभ्यताएं, उस समय भी रसायन विज्ञान भारत में बहुत विकसित तरीके से विकसित हो चुका था। पुरातात्विक परिणामों से पता चलता है कि निर्माण के लिए पक्की ईंटों का उपयोग होता है, होता था। हम लोग ईंट कैसे बनाते हैं? पहले मिट्टी को ढाल करके सांचे में ईंट बनाते हैं, सूख जाता है, उसको फिर भट्टी में लगाते हैं और भट्टी में नीचे कोयला या इससे आग लगा देते हैं लकड़ी से, तो धीरे धीरे पक जाता है, एकदम गर्म होके एकदम लाल हो जाता है, पक जाता है। तो वो इतना मजबूत हो जाता है कि आपको घर बनाने के लिए उपयोग में आ सकता है। तो सोचिए कि उस जमाने में लोग पक्की ईंटों का प्रयोग करते थे। और एक और चीज़ बता दें कि उस जमाने में जो वो लोग सीमेंट यूज़ करते थे, जिसको वो लोग गारा या मोर्टार कहते थे, तो वो जो गारा होता था ना, उसमें भी वो जिप्सम का प्रयोग करते थे। आज जो हम सीमेंट बनाते हैं वो भी जिप्सम से ही बनता है। जिप्सम है, राख है, है ना, ये सब चीज़ों को मिला के सीमेंट बनता है। उस समय सिर्फ वो जिप्सम को नहीं मिलाते थे, बल्कि उसके अलावा पादपों से निकाले गई कई प्रकार के चिपचिपे चीज़ों को, रेजिन का भी प्रयोग करते थे। और वो जो गारा वो लोग बनाते थे, सीमेंट जो बनाते थे, उससे जो घर बनता था उसकी उम्र हजारों सालों रहती थी। इसलिए हजारों सालों पहले के जो किले हैं, महल हैं राजाओं के, वो भी आज हमारे देश में खड़े की स्थिति में है, बढ़िया स्थिति में है। जबकि ये जो हम घर बनाते हैं सीमेंट से, आधुनिक सीमेंट से, इस घर की उम्र अधिकतम होती है सौ साल। पता है आपको, सौ साल के बाद जो है गवर्नमेंट इसको गिराने का आदेश दे देती है। आप भले ही आप चलाते रहिए, उसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन फिर भी उसकी जो उम्र है वो पूरी हो चुकी रहती है। तो पक्की ईंटों का प्रयोग उस समय होता था मोहनजोदड़ो के समय। और मिट्टी के बर्तनों का उत्पादन अधिक मात्रा में किया जाता था। मिट्टी के बर्तन भी पका करके यूज करते थे, और न सिर्फ पकाते थे बल्कि उसमें चमक उत्पन्न करते थे, ग्लेज्ड पोट्री बोलते थे उसको, चमक वाली मिट्टी के बर्तन, मतलब एकदम चिकने और चमचिप चमचमाते हुए, जो आज भी उन जो मिले हमको खुदाई में वो चमक रहे हैं, ऐसा है।
इसे प्राचीनतम रासायनिक प्रक्रम माना जा सकता है, जिसमें वांछनीय गुण प्राप्त करने के लिए पदार्थों को मिलाकर ढाला और अग्नि द्वारा गर्म किया जाता था। देखिए, तो मिट्टी में कई चीजों को मिलाया जाता था, फिर उसको बर्तनों में ढाला जाता था, फिर उसको पकाया जाता था। मोहनजोदाड़ो में ग्लेज किए हुए मिट्टी के बर्तन, ग्लेज करना मतलब चमक उत्पन्न करना, चिकना चमक उत्पन्न किए हुए बर्तनों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। निर्माण कार्यों में जिप्सम सीमेंट का उपयोग किया जाता था, जिसमें चूना, रेत और सूक्ष्म मात्रा में कैल्शियम कार्बोनेट मिलाया जाता था। देखिए, लगभग वैसे ही सीमेंट बन रहा है, लेकिन इसमें प्राकृतिक तौर पे हर चीज जो है सही मात्रा में मिलाई जाती थी। और दूसरा कि इसमें पौधों से निकाली हुई चीजें भी मिलाते थे। देखना आगे पढ़ेंगे अपन। हड़प्पा के लोग लोग फयांस बनाते थे, जो एक प्रकार का कांच होता है जिसका उपयोग आभूषणों में किया जाता था। देखिए, ये जो फियांस है ना, इसका मतलब होता है बेल बूटे, बेल बूटेदार लहंगा, ऐसा नहीं कहते थे, बेल बूटे, ठीक है, बेल बूटेदार, ऐसा। बेल बूटेदार क्या होते थे देखिए, पहले भी और आज भी लोगों में जितने अमीर होते हैं उनके कपड़ों का जो क्वालिटी हो बढ़ता है। तो पहले जो अमीर लोग होते थे उनके कपड़े चमचमाते होते थे। कैसे? उनमें जगह जगह कांच के छोटे छोटे टुकड़े लगे होते थे, उसी को कहते थे बेल बूटेदार। बेल बूटेदार मतलब फयांस, कांच के टुकड़े लगे होते थे। और ऐसे कपड़े महंगे मिलते थे, जो अमीर घराने के लोग होते थे वो उनको पढ़ते थे, ए, पहनते थे। तो इसलिए ये जो है डेवलप किया गया था उस समय, जिसको फियांस कहते थे। वह सीसा, चांदी, सोना और तांबा जैसी धातुओं को पिघलाकर और फोर्जन द्वारा विभिन्न प्रकार की वस्तुएं बनाते थे। अब ये क्या लिखा है देखिए, ये जितने भी सोना, चांदी, सीसा, तांबा है, इनको पहले पिघलाते थे और ढालते थे। फोर्जन का मतलब होता है, फोर्ज का मतलब होता है ढालना। ढालते कैसे थे देखिए, जैसे आपको एक मूर्ति बनाना है तो क्या करते थे, जैसे मिट्टी का एक सांचा बनाते थे, मतलब मूर्ति बनाते थे, समझ लो खोखला मूर्ति, मिट्टी का खोखला मूर्ति, ठीक। अब उस खोखले मूर्ति में पिघला करके इनमें से कोई भी जो धातु है उसको पिघला करके उसमें भर देते थे, खोखले मूर्ति में मिट्टी का। अब खोखला है तो उसके अंदर जाकर के पूरा पैकम पैक वो भर जाता था पिघला हुआ, फिर सूख जाता था, ठंडा होकर के हार्ड हो जाता था, फिर मिट्टी को फोड़ के निकाल देते थे। अब अंदर से क्या निकला, तो वही जो है बर्त, जो मूर्ति है बिल्कुल वैसा ही बना हुआ, जैसे मिट्टी का मूर्ति था खोखला, वैसे ही बना हुआ अंदर से लोहे का, सोना का, चांदी का, तांबा का निकल आया। तो इस तरह से ढालना, उसी ढालने की प्रक्रिया को फोर्जन कहा जाता है, ठीक है। वह टीन और आर्सेनिक मिलाकर शिल्प बनाने के लिए तांबे की कठोरता सुधारते थे। अब देखिए, तांबा है, सोना है, चांदी है, विशेषकर तांबा और सोना अगर शुद्ध अवस्था में आप उपयोग करते हो तो वो मुलायम होते हैं। अगर उससे आप आभूषण बनाते हो या कोई मूर्ति वगैरह बनाते हो, बर्तन बनाते हो, तो वो ज़्यादा मुलायम होने के कारण से जल्दी टूटेंगे। तो हम इसमें क्या करते हैं, दूसरे धातु मिलाते हैं। जैसे सोने में हम तांबा मिलाते हैं तो उसकी हार्डनेस बढ़ती है, उसी को कैरेट में बोलते हैं। 24 कैरेट का सोना 100 परसेंट होता है, 23 कैरेट का 96 परसेंट होता है, उसके बाद और कम होते चले जाता है, बाकी जो है तीन चार परसेंट वो तांबा होता है। तो 24 कैरेट जो सोना होता है मुलायम होता है, सॉफ्ट होता है, इसलिए उसका आभूषण नहीं बनाते, टूट जाएगा, इसलिए 23 कैरेट 22 कैरेट का बनाते हैं। लेकिन 22 कैरेट का बनाओगे तो चमक कम हो जाएगी सोने की, 23 कैरेट का बनाओगे तो बढ़िया इस तरह से चमकेगा भी और दूसरा कि वो टूटेगा भी नहीं, है ना। वैसे ही जो दूसरे चीज़ें हैं, तांबा है, है ना, सोना है, इनको हम टीन और आर्सेनिक मिला करके भी हम कठोर कर सकते हैं। दक्षिण भारत में मास्की एक जगह है, एक हज़ार से नौ सौ बीसी तथा उत्तर भारत में हस्तिनापुर तक्षशिला एक हज़ार से दो सौ बीसी में कांच की वस्तुएं प्राप्त हुई हैं। देखिए दक्षिण भारत जो आपका तमिलनाडु केरला है, इसी एरिया में कहीं पर आंध्र प्रदेश के आसपास में मास्की करके एक जगह है। यहाँ पर समझ लो बिफोर कॉमन एरा, मतलब कि ईसा पूर्व, कितना ईसा पूर्व, 900 से 1000। अब समझ लो 2000 अभी चल रहा है 2020, इसमें आप 1000 और जोड़ दीजिए, मतलब 2900 से 3000 वर्ष पहले की बात कर रही है मास्की में। ये दक्षिण भारत में, हस्तिनापुर तक्षशिला ये उत्तर भारत में, ये 2200 से ये से 3000 साल पहले, ठीक है। इसमें ये कांच की वस्तुएं बनाते थे, बताइए, मतलब आज से 3000 साल पहले लोग कांच के बारे में जानते थे, ये कहना है इसका। कांच और ग्लेज को रंगने के लिए धातुओं के ऑक्साइड मिलाए जाते थे। देखिए कांच में, कांच वैसे तो रंगहीन होता है, लेकिन अगर उसमें धातुओं के ऑक्साइड मिला दें, जैसे कॉपर ऑक्साइड, आर्सेनिक ऑक्साइड या क्रोमियम ऑक्साइड, है ना, या आयरन ऑक्साइड, तो उनके कलर बदल जाते हैं। कोई ऑरेंज कलर का हो जाता है, कोई ग्रीन कलर का, कोई ब्लू कलर का, कोई और किसी कलर का हो जाता है। तो ग्लास के कलर को डेवलप करने के लिए, उसमें कलर लाने के लिए हम उसमें धातुओं के ऑक्साइड सूक्ष्म मात्रा में मिला देते हैं। आज भी उसी तकनीक से हम ग्लास को कलर करते हैं जो तकनीक से 3000 साल पहले कलर करते थे, बताइए, है ना। भारत में तांबे के धातु कर्म का आरंभ उपमहाद्वीप में ताम्र युग के प्रारंभ से ही हो चुका था। देखिए सबसे पहले जो है पाषाण युग आया। पाषाण युग में जो मानव था वो पत्थरों के औजार वगैरह का इस्तेमाल करता था। फिर धीरे से तांबे की खोज हुई, सबसे पहली धातु तांबे जिसकी खोज हुई थी, तांबे की खोज हुई तो पाषाण की बजाय अब वो तांबे से बनाना चालू कर दिए, तो ताम्र पाषाण युग आया, ठीक है, जिसको चालकोलिथिक एज कहते हैं, उसी को चालकोलिथिक, ठीक है, चालकोलिथिक एज कहते हैं इसको, ठीक है। तो चालकोलिथिक एज में यानी कि ताम्र पाषाण काल है, जो ता, ताम्र युग लिखा है इसे ताम्र पाषाण युग था। उस समय तांबे के प्रयोग के साथ धातु कर्म का आरंभ हो चुका था, क्योंकि तांबे की खोज सबसे पहले हुई थी, उसी समय धातु कर्म का सबसे पहले प्रारंभन हुआ।
अनेक पुरातात्विक प्रमाण हैं जिनसे इस मत को बल मिलता है कि तांबे और लोहे के निष्कर्षण की तकनीक भारत में ही विकसित हुई थी। हमारे भारत में लगभग हर चीज का विकास भारत में ही किया गया है, ठीक है। हालांकि चाइना वाले बोलते हैं कि रेशम का विकास हमने किया, आ, हो सकता है उन्होंने किया हो, लेकिन ऐसा रिकॉर्ड भारत में भी मिलता है कि भारत में भी उस समय रेशम का उपयोग होता था। तो इस तरह से तांबा, लोहा, सोना, चांदी, इन चीज़ों का उपयोग भी भारत में अपने ढंग से लोग करते थे और उसके निष्कर्षण की जो प्रक्रिया थी वो भारत में खोजी गई थी। ऋग्वेद, देखिए हमारे शास्त्रों में चार वेदों का बड़ा इंपॉर्टेंस है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। सामवेद में संगीत के बारे में बताया गया है और बाकी वेदों में और भी दूसरे ज्ञान की बातें बताई गई हैं। ये सारी चीज़ें जो है आज से तीन हज़ार, चार हज़ार साल पहले लिखी गई है। वेद जो हमारे सबसे पहले के रिकॉर्डेड चीज़ें हैं उनमें वेद जो है सबसे पुरातन माने जाते हैं। तो ऋग्वेद 1000 से 400 बीसीई मतलब 2400 से करीब 3000 वर्ष पहले में चर्म संस्करण और कपास को रंगने का कार्य होता था। अब ये चर्म संस्करण क्या है? चमड़ा बनाने की प्रक्रिया, इसको टैनिंग कहते हैं, ठीक है। चमड़े बनाने की प्रक्रिया को टैनिंग। इसमें क्या करते हैं एक्चुअली, किसी भी मरे हुए पशु वगैरह का चमड़ा निकाल लेते हैं, स्किन, इसकी जो एपिडर्मिस, देखिए दो लेयर होती है स्किन में, एपिडर्मिस डर्मिस। ऊपर की एपिडर्मिस हटा दीजिए, डर्मिस जो बचेगा उस डर्मिस को प्रोटेक्ट करके फिर चमड़ा बनाया जाता था। इस प्रक्रिया को टैनिंग, इससे अच्छी क्वालिटी का मुलायम चमड़ा बनता है। लेकिन अगर आप पूरे स्किन को इंक्लूडिंग एपिडर्मिस, आप दोनों को अगर सेव करते हो, एपिडर्मिस डर्मिस दोनों को, तो हल्के क्वालिटी का चमड़ा बनता है। उस प्रक्रिया को टैक्सीडर्मी कहते हैं। तो टैक्सीडर्मी भी किया जाता था और टैनिंग भी किया जाता था, ठीक है। इसके अलावा कपास को रंगना, कपास सफेद रंग का होता है, आप जानते हो। अब कपास से धीरे धीरे वस्त्र बनाने का काम चालू हुआ, कपड़े बनाने का काम चालू हुआ, तो उनको रंगने की जरूरत पड़ी, है ना। ये जो कपड़े बने हुए हैं इसमें कॉटन जो है कलर किया हुआ है, तो उस तरह का कार्य जो है आज से तीन हजार वर्ष पहले होता था, ये बताना चाहता है ये। उत्तर भारत के काली पालिश वाले मिट्टी के बर्तनों की सुनहरी चमक को दोहराया नहीं जा सका और यह अब भी एक रासायनिक रहस्य बना हुआ है। देखिए अब इसको समझिए, उत्तर भारत में जो मिट्टी के बर्तन होते थे उसमें पॉलिश जो करते थे वो काले रंग की होती थी, लेकिन चमक उसमें सुनहरी आती थी, मतलब काले पॉलिश में सुनहरी चमक। अब इसमें ऐसी कौन सी पॉलिश, कैसी रासायनिक क्रिया करते थे, ये आज भी लोगों को नहीं पता है। ये आज भी रहस्य बना हुआ है कि ऐसे क्या रसायन का प्रयोग करते थे कि काली होते हुए भी उसमें इतनी चमक उत्पन्न होती थी। इन बर्तनों से पता चलता है कि भट्टियों का ताप कितनी दक्षता से दक्षता से नियंत्रित किया जाता था। देखिए भट्टी जो होते हैं उसमें हजारों डिग्री सेल्सियस का तापमान होता है। अब उसको आप कैसे नियंत्रित करोगे? भाई आग है, वो अपना टेम्परेचर दे रहे हैं, उसको कैसे नियंत्रित करोगे? इसकी विधि वो लोग जानते थे, सोचिए। और इस तरह के बर्तन बनाते थे जिसको कम तापक्रम ज़्यादा तापक्रम कैसे में ढालेंगे तो किस कलर का कैसा चमक उत्पन्न होगा, एक्सक्यूज मी, ये वो लोग जानते थे, ठीक है, उस समय के लोग जानते थे तीन हज़ार साल पहले। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में समुद्र से लवण प्राप्त करने का वर्णन है। कौटिल्य, जिसको आप चाणक्य के नाम से जानते हो, इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के समय उनके मंत्री के रूप में कार्य किया था। ये एक संन्यासी थे, मतलब आज से करीब 2500 वर्ष पहले, ठीक है। तो इन ये जो है बड़े बुद्धिमान व्यक्ति थे। इन्होंने एक बुक लिखी थी अर्थशास्त्र। हालाँकि ये अर्थशास्त्र से संबंधित नहीं थी, ज़्यादातर ये राजनीति शास्त्र से संबंधित थी। और इसमें इन्होंने समुद्र से नमक बनाने की प्रक्रिया का वर्णन किया था। लोग कहते हैं कि अगर चाणक्य की अर्थशास्त्र को पढ़ लेंगे आप तो राजनीति अगर में आप जाना चाहते हो तो आपको वो बहुत सारी ऐसी बातें बताएगा जिसको सुन समझ करके आप राजनीति में बहुत आगे बढ़ सकते हो, ठीक है, ऐसा है अर्थशास्त्र। पुराने वैदिक साहित्य में वर्णित अनेकों पदार्थ और कथन आधुनिक विज्ञान की खोजों से मेल खाते हैं। उस समय जो चीज़ें बताई गई वो चीज़ें आज भी हमारे पास हैं और लगभग रासायनिक प्रक्रिया वैसी ही है। जैसे तांबे के बर्तन, लोहा, सोना, चांदी के आभूषण और टेराकोटा तस्तरियां तथा चित्रकारी के हुए मिट्टी के सलेटी बर्तन उत्तर भारत के बहुत पुरातत्व, बहुत से पुरातत्व स्थलों से प्राप्त हुए हैं। अब देखिए, बर्तन में लोहा, सोना, चांदी, आ, मिट्टी के बर्तन या आभूषण, टेराकोटा तस्तरियां, मतलब टेराकोटा क्या है? ये एक प्रकार की पक्की मिट्टी है, उसकी तस्तरियां मतलब प्लेट्स बनाई जाती थी चमक वाली। चित्रकारी की हुई मिट्टी के स्लेटी बर्तन, स्लेटी मतलब कलर स्लेटी, मतलब करीब करीब काला जैसा, और उसमें चित्रकारी किया हुआ। और समझिए कि तीन हजार साल, ढाई हजार साल पहले के मिट्टी के बर्तन हमको खुदाई से मिले हैं, उसमें ये चित्र अभी भी वैसे की वैसी बनी हुई है। सोचिए, सुश्रुत संहिता और चरक संहिता, अब ये दोनों के बारे में समझिए। भारत में जो दो बड़े वैद्य हुआ करते थे पहले जमाने के, उनमें एक नाम है चरक, एक नाम है सुश्रुत। सुश्रुत को सर्जरी के पिता के नाम से जाना जाता है। मतलब सर्जरी जो करते हैं अपन, ऑपरेशन जो करते हैं, शल्य चिकित्सा, वो सबसे पहले सुश्रुत ने किया था। और सुश्रुत संहिता जो बुक लिखी है उसमें विभिन्न प्रकार के औजार और विभिन्न प्रकार के शल्य चिकित्सा के बारे में उन्होंने डिटेल वर्णन किया है। वो उस समय ब्रेन का ऑपरेशन कर देते थे, सिजेरियन डिलीवरी कराते थे, है ना, ब्लड ट्रांसफ्यूजन कराते थे, त्वचा को निकाल के दूसरी त्वचा चिपकाते थे, प्लास्टिक सर्जरी। सोचिए कितना विकसित प्रकार का वो सर्जरी जानते थे सुश्रुत, इसलिए उनको शल्य चिकित्सा के पिता कहा जाता है। वैसी चरक है, चरक ने चरक संहिता लिखा, उसमें उन्होंने मेडिसिन के बारे में वर्णन किया।
चरक जो है खुद डेढ़ सौ साल तक जिए थे और बोले थे कि मैं और डेढ़ सौ साल जी सकता हूँ, लेकिन अब मैं जाऊँगा, मेरा काम हो चुका है। चरक संहिता में श्लोक वगैरह के रूप में लिखे गए हैं बहुत सारे आयुर्वेदिक दवाओं के बारे में, लगभग सारी बीमारियों की दवाएँ उसमें लिखी हुई हैं। इवन एड्स जैसे बीमारी का भी उसमें वर्णन है, लेकिन उसने क्या इलाज लिखा है ये समझ से बाहर है कुछ चीज़ों का, तो इसलिए हम अभी उसमें रिसर्च कर रहे हैं। तो ये दो बड़े हमारे बुक्स हैं जो चरक संहिता और सुश्रुत संहिता के रूप में मिलता है। जो सुश्रुत संहिता में क्षारकों का महत्व समझाया गया है, क्षारक यानी कि बेस, एल्कली। देखिए कैसे महत्व है। हमारा जो ब्लड है, अभी जो पिछले पाँच दस सालों में रिसर्च हुआ है, हमारे ब्लड को आप जानते हैं कि क्षारीय है, 7.4, ठीक है, पीएच है इसका। तो अगर हम जो पानी पीते हैं, अगर वो अम्लीय पानी पीते हैं तो ये हमारे ब्लड के पीएच को डिस्टर्ब करता है, क्योंकि क्षार में अम्ल मिलाओगे तो बफर बिगड़ेगा, तो तरह तरह की बीमारियाँ होती हैं। तो अगर हम एल्केलाइन वाटर पीते हैं, आजकल देखे होंगे आरओ वगैरह में एल्केलाइन वाटर लिखा रहता है, एल्केलाइन वाटर अगर हम पीते हैं तो उससे हम लोग काफ़ी बीमारियों से बच सकते हैं। ये बात इन्होंने हजारों साल पहले लिख दिया है। देखिए, तो हम समझते हैं कि आज हम रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन ये रिसर्च पहले से किया हुआ है। चरक संहिता में पुरातन काल के उन भारतीयों का उल्लेख है जिन्हें सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल ये, ये बनाना आता था, है ना। तांबे, टीन और जस्ते के ऑक्साइड ये बनाने आते थे। तांबा, तांबा मतलब कॉपर, जस्ता मतलब जिंक और टीन, इसके जो है ऑक्साइड बनाने आते थे। तांबे, जस्ते और लोहे के सल्फेट बनाने आते थे। सीसे और लोहे के कार्बोनेट बनाने आते थे। तो इतने सारे केमिकल बनाने आते थे लोगों को। ये बातें चरक संहिता में बताई गई है कि लोगों को ये पता था और ये विधि उसमें लिखी हुई भी है, ठीक है। रसोपनिषद एक बुक मिली हमको, ये भी रसायन विज्ञान से ही संबंधित है। रस मतलब रसायन ना, ध्यान रखेंगे आप। रसोपनिषद में बारूद बनने का विवरण है, गन पाउडर, ठीक है। और इस बारूद का जो प्रयोग है वो बम बनाने में किया जाता है, ये आपको मालूम है, गन पाउडर। तमिल साहित्य में भी गंधक, चारकोल, साल्ट पीटर यानी पोटेशियम नाइट्रेट, पारा और कपूर के उपयोग से पटाखे बनाने का विवरण है। देखिए, गंधक मतलब सल्फर, चारकोल मतलब carbon, saltpetre potassium nitrate, पारा मतलब मरकरी और कपूर मतलब कैम्फर। इन चीजों का प्रयोग करके इन्होंने बारूद बनाया। अब बारूद बना के उससे पटाखे बनाए। अब पटाखे बनाए या बड़ा बम बनाए दुश्मनों को मारने के लिए, ये तो आपके ऊपर है ना, वही बारूद उसमें भी उपयोग होता है गन पाउडर के रूप में। नागार्जुन, इसके बारे में अभी मैंने बताया ना कि अमृत बना लिया था इन्होंने। अब ये देखिए ये कितने ज्ञानी आदमी थे कि इनको क्या-क्या चीजें आती थी। एक महान भारतीय वैज्ञानिक हुए हैं, वह एक विख्यात रसायनज्ञ, देखिए रसायन के बारे में, एल्केमिस्ट मतलब रस विद्या, जिससे हम लोग अपने शरीर के बारे में पढ़ते हैं कि कौन से रसायन है, और धातु विज्ञानी थे।
सोचिए कि इनको इन सब चीज़ों के बारे में आता था, इतनी ज़्यादा नॉलेज था इनको। एक चीज़ों में नॉलेज लाने में आपकी ज़िंदगी निकल जाएगी, तीन तीन चीज़ों को। उनकी रचना रस रत्नाकर पारे के यौगिक से संबंधित है। देखिए, पारा का यौगिक मरकरी, मरकरी एक जहरीला एलिमेंट है, खा लेने से मौत हो जाती है। लेकिन इसके कई ऐसे यौगिक बनाए गए हैं, कंपाउंड बनाए गए हैं, जिनका प्रयोग दवाई के रूप में किया जाता है। इवन ये कैंसर जैसी बीमारी में भी इसका प्रयोग आयुर्वेद में किया जाता है। उन्होंने धातुओं जैसे सोना, चांदी, टीन, तांबे के निष्कर्षण की भी विवेचना की है। इनको हम कैसे इनके अयस्कों से निकाल सकते हैं, इनकी जानकारी इन्होंने दिया था। ठीक है, वैसे ही 800 सीई कॉमन एरा मतलब 800 ईस्वी के आसपास एक पुस्तक रसार्णवम आई, रसानवम, रसार्णवम, ठीक है, इसके राइटर के बारे में नहीं लिखा है कि रसार्णवम कौन लिखे हैं। इसमें इन्होंने भट्टियों का विशेष वर्णन किया है कि किस किस प्रकार की भट्टियां होती हैं, विभिन्न प्रकार की भट्टियों, अवन और क्रूसिबल, ये सारी चीजें भट्टियों के ही रूप है, किसी में कम किसी में ज्यादा टेम्परेचर, कोई छोटा कोई बड़ा। ठीक है, अलग अलग उद्देश्यों के लिए उपयोगों की विवेचना की गई है। बताइए, इतने सारे भट्टियों का उपयोग इन्होंने एक बुक में दे दिया है। इसमें उन विधियों का विवरण दिया गया है जिनसे ज्वाला के रंग से धातु को पहचाना जाता था। जैसे धातु है, इसको जलाएंगे तो ज्वाला का कलर जो है बदल जाता है, तो कौन सी धातु धातु से कौन सी ज्वाला उत्पन्न होती कलर, ये इन्होंने अपने बुक में रसार्णवम में लिखा है। कौन लिखे हैं ये अननोन है। ठीक है, चक्रपाणि, ये थोड़ा सा गलत प्रिंट हो गया है, ये चक्रपाणि है, ध्यान रखेंगे। चक्रपाणि ने मर्क्यूरिक सल्फाइड की खोज की। एक तो इन्होंने मर्क्यूरिक सल्फाइड की खोज की, ठीक है, लेकिन इनकी खोज में ज्यादा महत्वपूर्ण चीज है वो है साबुन। ठीक है, साबुन की खोज का श्रेय भी उन्हीं को जाता है। उन्होंने साबुन बनाने के लिए सरसों का तेल और कुछ क्षार का उपयोग किया। देखिए, अगर आपको साबुन बनाना है तो आप क्या करें, किसी भी प्रकार का वसा ले लीजिए, तेल ले लीजिए और कोई क्षार जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड उसमें डाल दीजिए, तो वो जो फैट है उसका सोडियम साल्ट बन जाता है या पोटेशियम साल्ट बन जाता है और अवक्षेप के रूप में से बाहर निकल आता है, ऐसे ठोस, है ना, वही साबुन है। तो इसका प्रयोग सबसे पहले चक्रपाणि ने इस प्रक्रिया का किया था। भारतीयों ने 18वीं शताब्दी में साबुन बनाना प्रारंभ कर दिया था। भारत में इसका उपयोग 18वीं शताब्दी कॉमन एरा में हुआ, मतलब ईस्वी में हुआ। साबुन बनाने के लिए अरंड का तेल, महुआ के बीज और कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग किया जाता था। देखिए, अरंड आप जानते होंगे कैस्टर, ठीक है, कैस्टर जो है ये एक वीड है जो रोड में कहीं किनारे उनारे उगे रहते हैं, बड़े बड़े फल होते हैं, इनके बीज होते हैं, जहरीला होता है, तेल इसका इस काम में आ सकता है। महुआ आप जानते हैं।
ज़्यादातर महुआ कहने से आपको दारू या शराब की बू आती है। मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए महुआ सबसे पहले फ्लावर देता है, बड़े बड़े इतने इतने बड़े फ्लावर होते हैं उसके पीले रंग के। फ्लावर में जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो उस फ्लावर का जो पेटल वाला हिस्सा है पीले रंग का, वो झड़ जाता है, बाकी चीज़ें वहीं रुक जाती हैं, फर्टिलाइज पार्ट। तो ये जब फ्लावर का पेटल वाला पार्ट जो गिरा, जिसको आप फ्लावर ही कह सकते हो, उसको उठा लेते हैं लोग, इकट्ठा करते हैं, धूप में सुखाते हैं, लाल हो जाता है, सुखा के रख लेते हैं। फिर उससे जो है महुआ का शराब बनता है, जिसको आप देसी शराब कहते हो, ठीक है। अब ये जो फर्टिलाइज हुआ था उससे फ्रूट बनता है, फ्रूट के अंदर शीड होते हैं, ठीक है, इतना इतना बड़ा फ्रूट बनता है, उसमें ऐसे शीड्स लगे होते हैं, ठीक है। इन शीड से ऑयल निकलता है, उस ऑयल का प्रयोग जो है, जिसको डोरी तेल कहा जाता है, इसके फ्रूट, इसके शीड को डोरी कहा जाता है, डोरी तेल। उस तेल का प्रयोग जो है हाथ पैर में लगाने के लिए जो गरीब तबके के लोग हैं, खाने के लिए भी थोड़ा बहुत उपयोग कर लेते हैं, दिया वगैरह जलाने के लिए भी उपयोग करते हैं और साबुन बनाने के लिए, ठीक है, तो इसका उपयोग किया जाता है। साथ में कैल्शियम कार्बोनेट उसमें मिलाया जाता है। अजंता एलोरा, देखिए महाराष्ट्र में पुणे नासिक के आसपास ये एक जगह है जहां पर अजंता एलोरा की गुफाएं हैं। उस गुफाओं में जो दीवालों में चित्र बनाए गए हैं हजारों साल पहले, वो आज भी नए जैसे दिखते हैं। तो वो किस विधि द्वारा बनाए गए हैं, कौन से रसायनों का प्रयोग किया गया है, यह अभी तक अननोन है। अजंता और एलोरा की दीवारों पर पाई गई चित्रकारी जो अनेकों वर्ष बाद भी नई जैसे लगती हैं, पुरातन भारत में विज्ञान का ज्ञान शिखर पर होना सिद्ध करता है। तो कितने ज़्यादा इसका विकास किए हैं लोग समझ सकते हैं। वराह मिहिर की बृहद संहिता, वराह मिहिर एक और व्यक्ति, एक और वैज्ञानिक उस समय के, इन्होंने लिखा था बृहद संहिता, जिसे छठी शताब्दी सीई में लिखा गया था, मतलब <coughs> आज से 1600 साल पहले लिखा गया था। एक प्रकार का विश्वकोश है, एनसाइक्लोपीडिया। विश्वकोश का मतलब जिसमें बहुत नॉलेज होता है। इसमें दीवारों, छतों, घरों, मंदिरों पर लगाए जाने वाले लसदार पदार्थ को बनाने की जानकारी है। देखिए मैंने अभी कुछ देर पहले आपसे चर्चा किया था कि उस समय जो गारा या मोटार बनाते थे, ये जो सीमेंट, वो अलग तरीके से बनाते थे, भले ही उसमें जिप्सम, बालू ये सब मिलाते थे, लेकिन उनमें कुछ रेजिन वाली चीज़ें भी मिलाते थे, जैसे लाख वगैरह मिलाते थे, पौधों से निकाले गए लसदार पदार्थ मिलाते थे, इसको मजबूत सीमेंट बनता था। उस समय के बनाए हुए घर आज भी आज भी सलामत है, ठीक है। इसे केवल पौधों, फलों, बीजों और छालों के रस से बनाया जाता था, जिन्हें उबाल कर गाढ़ा करने के बाद उसमें कई प्रकार के रेजिन मिलाए जाते थे। रेजिन क्या होते हैं? ये चिपचिपे गाढ़े पदार्थ होते हैं, जैसे लाख एक ऐसी चिपचिपा पदार्थ है, उसको मिला देते थे, तो ये बहुत मजबूत गाढ़ा गारा बनता था, जिसका प्रयोग दीवार बनाने में, घर बनाने में करते थे। ऐसे पदार्थों का वैज्ञानिक तरीके से परीक्षण करने के पश्चात उनकी उपयोगिता का आकलन करना रोचक होगा।
अगर इन पे हम रिसर्च करें तो हम बेहतर तरीके से सीमेंट बना पाएंगे और घर जो है हजारों वर्षों तक बने रहेंगे। ऐसे घर बना सकते हैं जो पहले महल खड़े करते थे वो इसी विधि से खड़े करते थे। अथर्ववेद 1000 बीसीई जैसे कई प्रतिष्ठित ग्रंथों में रंजकों का वर्णन है, जिसमें हल्दी, मदेर, सूरजमुखी, हड़ताल, करमीज और लाख शामिल है। देखिए अथर्ववेद में कलर करने वाली चीजों का वर्णन है। हल्दी तो आप जानते हैं, टर्मरिक, ये मदेर नहीं मदार है एक्चुअली, ठीक है। मदार एक्चुअली वो जो लाल रंग का फ्लावर होता है जिसको आप गुल्हड़ कहते हो, एक्चुअली वो मदार इसमें लिखा है। सूरजमुखी आप जानते हो। हड़ताल क्या है, देखिए हड़ताल को इंग्लिश में ऑर्पीमेंट कहते हैं, ऑर्पीमेंट, ठीक है। ये क्या होता है, ये एक पीले रंग का पदार्थ होता है जो एक्चुअली होता है आर्सेनिक ट्राइसल्फाइड। आर्सेनिक ट्राइसल्फाइड होता है हड़ताल, ऑर्पीमेंट। इसको पीले रंग के रंजक के रूप में यूज करते थे। करमीज क्या है, करमीज को कॉकिनियल कहा जाता है, कॉकिनियल, ठीक है। ये कॉकिनियल क्या है पता है, ये लाल रंग के आसपास का रंग होता है, लाल जैसा, और ये एक कीड़े से निकलता है और उस कीड़े को अपन कहते हैं स्केल इंसेक्ट, या उसी को कॉकिनियल इंसेक्ट भी कहते हैं। कीड़े को पीस करके उससे निकालते हैं कलर को, निकालते थे, और इसको ना फूड मटेरियल में डालते थे टेस्ट लाने के लिए। सोचिए, लाख, लाख क्या चीज़ है आप समझ लीजिए। लाख देने वाला एक कीड़ा होता है, उसका नाम है लैसिफर लेका, उस कीड़े का नाम है, इंसेक्ट है। तो इसको पेड़ों में छोड़ दिया जाता है, कीड़े ये बहुत डेवलप कर जाते हैं और पेड़ से रस चूस चूस करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं। और जैसे कि मान लो पेड़ का ये कोई टहनी है तो इसके ऊपर अपना रेजिन सिक्रीट कर देते हैं, इनके शरीर से सिक्रीट होता है ये। तो एक लेयर के रूप में ब्राउन कलर का एक लेयर बन जाता है रेजिन, उसी को लाख कहते हैं। उसको खुरच के निकाल लेते हैं, धो करके साफ करते हैं और फिर उसको जब गर्म करते हैं तो पिघल करके ना एकदम चिपचिपा लसलसा पदार्थ बनता है। इतना चिपचिपा का कोई चीज चिपका दो ना तो निकले नहीं कहूँ, इतना चिपचिपा हो जाता है वो। उसका शामिल करते थे, रंगने के लिए, रंगने के लिए भी उसका उसका इस्तेमाल करते थे। रंगने के कुछ गुण वाले अन्य पदार्थों में उपयोग में आते थे वे थे कंपलशिका, पतंगा और जटुका। ये लगभग चीज़ें जो है सारी चीज़ें पौधों से ही मिलती थी उस समय, इनका उपयोग भी रंग बनाने के लिए किया जाता था। वराह मिहिर की बृहद संहिता में इत्र तथा कांतिवर्धकों का भी उल्लेख है, ठीक है। तभी आपने वराह मिहिर की बृहद संहिता को देखा था जो एक एनसाइक्लोपीडिया के रूप में जाना जाता है, उसमें इत्र और कॉस्मेटिक्स जो चेहरे का रंग निखार देता है, इनके बारे में भी वर्णन किया गया है। केस रंगने का रंग बनाने के लिए देखिए आजकल जो हम बाल डाई करते हैं, मैंने नहीं किया है, मेरा नेचुरल काला है, जो डाई इस्तेमाल करते हैं वो केमिकल का बना हुआ है, लेकिन पहले उसको बनाने के लिए पौधों का इस्तेमाल किया जाता था। नील है, है ना, इनका प्रयोग किया जाता था। कुछ और, ठीक है, जैसे लोहे का चूर्ण है, काला लोहा है, स्टील है, चावल का खट्टा दलिया, थोड़ा भिगा देने से चावल थोड़ा खट्टा हो जाता है रखे रहने से, तो उसका एसिडिक एक्सट्रैक्ट निकाल लेते थे। इनका उपयोग बाल को रंगने के लिए करते थे, इन सब चीज़ों को मिला करके, क्योंकि जो, जो चावल का खट्टा दलिया होता था ना, उसमें लोहे के चूर्ण को, काले लोहे के चूर्ण को मिला दिया जाता था, फिर उसको बाल रंगने का उपयोग किया जाता था। इसका बेनिफिट ये होता था कि बाल थोड़ा हार्ड भी हो जाता था इसे करली करने के लिए। दूसरा कि लोहे का उपयोग किया जाता था तो स्किन से थोड़ा एब्जॉर्ब होकर शरीर में पहुंच के लोहा जो है ब्लड बनाने का भी काम करता था। मतलब पूरी तरह से साइंटिफिक, सोचिए आप बात को, ठीक है। अब एक बुक लिखी गई थी गंध युक्ति, गंध युक्ति एक बुक लिखी गई थी, बुक का नाम है गंध युक्ति, ठीक है। इसमें जो है, इस बुक में पूरे जो है स्मेल देने वाले, खुशबू देने वाली चीजों का वर्णन था। जैसे इत्र है, मुख सुवासित करने के लिए द्रव्य, मतलब माउथ फ्रेशनर, चबा करके या ले करके मुंह से खुशबू आना, जैसे बोलोगे तो खुशबू आएगी मुंह से, ऐसा। नहाने के पाउडर, नहाते समय पाउडर का इस्तेमाल करते थे, ऐसे लगा करके नहाते थे। टेलकम पाउडर जो नहाने के बाद उपयोग करते थे। आप लोगों ने कई फिल्मों में देखा होगा कि पुरानी फिल्मों, मतलब इस टाइप के, कि जो राजा महाराजा का दिखाता है कि उसमें जो रानी राजकुमारी है एक ऐसे गोल ऐसे एक टैंक टाइप में ऐसे डूबी हुई दिखाती है और उसमें बहुत सारे ऐसे फ्लावर वगैरह की पंखुड़ियाँ दिखाती हैं, उसमें इन चीज़ों को डाला जाता था और उसमें नहा के निकलने से बड़ी अच्छी खुशबू आती थी। अब ये आपके या मेरे सौभाग्य में नहीं है कि ऐसे जगह में नहाए अपन, ठीक है, ठीक है, और ज़्यादा कुछ गलत दिमाग में मत लाइए, बस उतना ही सोच रहा हूँ मैं भी नहाने के लिए, और ज़्यादा नहीं सोच रहा हूँ ना, ठीक है। भारत में इस अवधारणा का आगमन कि द्रव्य अविभाजित कणों से बना होता है, <coughs> बीसीई की अंतिम सदी में दार्शनिक चिंतन के एक भाग की तरह हुआ। देखिए, भारत में इस चीज का चिंतन शुरू हुआ, ईसा पूर्व से ही चिंतन शुरू हुआ कि पदार्थ जो है ऐसे कणों से बने होते हैं जिनको और तोड़ना संभव नहीं है, जैसे परमाणु, अणु, ऐसी चीजों का बना हुआ है। 600 बीसीई में, मतलब आज से 2600 ईसा पूर्व में जन्मे आचार्य कणाद, जिनका वास्तविक नाम कश्यप था, परमाणविक सिद्धांत के प्रस्तावक थे। उन्होंने अति सूक्ष्म अविभाज्य कणों के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। देखिए, आचार्य कणाद, है ना, इन्होंने बताया कि सूक्ष्म कणों से बना होता है, पार्टिकल से पदार्थ, इनको और छोटे टुकड़ों में हम नहीं तोड़ सकते हैं। इन कणों को उन्होंने परमाणु का नाम दिया था, जिसको आज हम एटम के नाम से जानते हैं। उन्होंने वैशेषिका सूत्र नामक पुस्तक लिखी। उनके अनुसार सभी पदार्थ छोटी इकाइयों का समूह है, जिन्हें परमाणु या एटम कहते हैं। आज हम इसको एटम के नाम से जानते हैं। एटॉमियो डाल्टन ने कहा था, जिन्हें और नहीं काटा जा सकता है। एटॉमियो शब्द से बना था और वही नाम परम अणु, परम का मतलब छोटा सबसे और अणु मतलब अणु, तो सबसे छोटा अणु परमाणु, तो वही आज एटम है, जिसको आचार्य कणाद ने सबसे पहले बता दिया था वैशेषिका सूत्र में। यह अनादि अनंत अविभाज्य गोलाकार अति गुणग्राही तथा मूल अवस्था में गतिशील होते हैं। देखिए, अनादि अनंत मतलब जिनको ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना नष्ट किया जा सकता है, ये हमेशा से है। अविभाज्य है मतलब और नहीं तोड़े जा सकते, मतलब आजकल तो ठीक है कि उसके अंदर प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन खोजे गए हैं। गोलाकार होते हैं, अति गुणग्राही मतलब इसके अंदर बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं, अलग-अलग तत्वों के अलग-अलग परमाणुओं, उनके गुण अलग-अलग होते हैं, मूल अवस्था में गतिशील होते हैं, ठीक है, इनमें गति भी होती है, ठीक है। उन्होंने स्पष्ट किया कि इस अकेली इकाई का बोध मनुष्य की किसी भी ज्ञानेंद्रिय द्वारा नहीं किया जा सकता। मतलब परमाणु को न तो हम देख सकते हैं, न छू के महसूस कर सकते हैं, ना उसको सुन सकते हैं, किसी भी तरह से हम इसको अपनी संवेदनाओं के द्वारा नहीं पता कर सकते हैं। कणाद ने यह भी बताया कि परमाणु अनेक प्रकार के होते हैं और पदार्थों के विभिन्न वर्गों के अनुसार इनमें भी भिन्नता होती है। तो अलग-अलग पदार्थों के परमाणु अलग-अलग होते हैं, ठीक है, और हर प्रकार के परमाणु की विशेषता अलग होती है। उन्होंने कहा कि अन्य संयोजनों के अतिरिक्त दो या तीन परमाणु भी संयोजित हो सकते हैं। उन्होंने इस सिद्धांत की अवधारणा चार्ल्स डाल्टन से लगभग 25 वर्ष पूर्व दे दी थी। बताइए कि परमाणु आपस में मिलकर पदार्थ बनाते हैं, अणु बनाते हैं, और अलग-अलग परमाणु भी मिल सकते हैं। ये सारी बातें उन्होंने वैशेषिका सूत्र में कणाद ने दे दिया था, 2500 वर्ष पूर्व दिया था। बताइए, तो इतना पहले जो है बताई गई चीजें हैं। मुझे लगता है कि विदेशी वैज्ञानिकों ने भारत की इन पुस्तकों को चुराया है, उनसे सिद्धांतों को चुराया है और अपने सिद्धांत के रूप में जोड़ करके उसको दे दिया है। ठीक है, <clears throat> ठीक है, अब बाकी चीज़ें हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ लेते हैं। थोड़ा सा ये इंट्रोडक्शन और बच गया है तो इनको हम आगे और पढ़ेंगे। ठीक है, और रसायन विज्ञान का महत्व क्या है, इनके बारे में हम अगले क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। वैसे दो पेज बचा है, हम इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तीन पेज है, चार, पाँच, ठीक है, और एक मिनट, ठीक है, तीन पेज है, हम पढ़ लेते हैं, इसको ख़त्म करते हैं रसायन विज्ञान के महत्व के पहले तक, ठीक है। चरक पुराना आयुर्वेद का ग्रंथ है, ये हमने देखा कि आयुर्वेद में चरक संहिता सबसे पुरानी ग्रंथ है और चरक संहिता में विशेषकर दवाइयों के बारे में वर्णन किया गया है। इसमें रोगों के उपचार का विवरण दिया गया है, ये मैंने बताया। कणों के आकार को छोटा करने की संकल्पना की विवेचना चरक संहिता में स्पष्ट रूप से की गई है। देखिए, पहले जो आयुर्वेदिक दवाइयां इस्तेमाल होती थी, आज भी होती हैं, उसमें भस्म का प्रयोग होता है। भस्म मतलब राख, जैसे स्वर्ण भस्म, रजत भस्म, है ना, और श्रृंग भस्म। ये जो भस्म का इस्तेमाल होता है ना, इसमें अब जो रिसर्च हो रहा है ये पता चला है कि इनमें नैनो पार्टिकल्स होते हैं औषधि के रूप में, मेडिसिन के रूप में, वो हमारे शरीर में जाते हैं और नैनो पार्टिकल जो है सेल्स के अंदर न्यूक्लियस तक, डीएनए तक घुस जाते हैं, इसलिए वो ज़्यादा असर कर पाते हैं। तो इन नैनो पार्टिकल्स को कैसे बनाना है, इनकी जानकारी चरक संहिता में दी गई है, जिसको आज हम नैनो टेक्नोलॉजी के रूप में जानते हैं, है ना। कणों के आकार को अत्यधिक छोटा करने को नैनो टेक्नोलॉजी कहते हैं। चरक संहिता में धातुओं की भस्मों का उपयोग रोगों के उपचार में किए जाने का वर्णन है। अब देखिए, भस्म में वही तो है, अब यह सिद्ध हो चुका है कि भस्मों में धातुओं के नैनो कण होते हैं, ठीक है। एल्केमी के क्षीण हो जाने के पश्चात औषध रसायन स्थिर अवस्था में पहुंच गया, परंतु 20वीं शताब्दी में पाश्चात्य चिकित्सा शास्त्र के आने से और उनका प्रचलन होने से यह और भी क्षीण हो गया था। एल्केमी और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री ये हमारे पुराने सिद्धांत थे जिससे हम रोगों की पहचान करते थे, रोगों का इलाज करते थे आयुर्वेदिक तरीके से, यूनानी तरीके से। लेकिन जैसे ही अंग्रेजों ने अपनी नई टेक्नोलॉजी लॉन्च किया भारत में, विदेशों में, तो ये जो एल्केमी और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है धीरे धीरे रिड्यूस होता चला गया। लोगों ने अंग्रेजी पद्धति पे ज़्यादा विश्वास करने, करना चालू कर दिया, क्योंकि वो जल्दी असर करते थे। जैसे पेट दर्द कर रहा है, एक आपने गोली खा लिया, आपको एक घंटे में, आधे घंटे में आराम हो गया। जबकि आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट करने जाओगे, पहले परीक्षण करेंगे, फिर उसके लिए आयुर्वेदिक दवाई देंगे और धीरे धीरे असर करेगा, एक हफ्ते बाद आपका ठीक होगा। आपके पास उतना टाइम नहीं है। ये अलग बात है कि आयुर्वेदिक दवा एक बार आपका पेट दर्द को ठीक कर देगा तो दोबारा जल्दी होगा भी नहीं, लेकिन एलोपैथी दवा चूंकि जल्दी ठीक करता है, हमारे पास समय का अभाव है, इसलिए ये चिकित्सा पद्धति धीरे धीरे क्षीण होती चली गई। इस प्रगतिरोधक काल में भी आयुर्वेद पर आधारित औषध उद्योग का अस्तित्व बना रहा, परंतु यह भी धीरे धीरे क्षीण होता गया। अब जो है पिछले 10, 15, 20 सालों में, 2020 चल रहा है, पिछले 20 सालों में रामदेव बाबा जैसे लोग हमारे देश में आए रहे, डेवलप हुए, उन्होंने फिर से आयुर्वेद को डेवलप करना शुरू किया और आज 20 सालों के उनके प्रयास के बाद आयुर्वेद जो है फिर से अपनी थोड़ी सी पुरानी स्थिति में लौटते दिख रही है, ठीक है।
नई तकनीक सीखने और अपनाने में भारतीयों को 100 से 150 वर्ष का समय लगा। इस समय बाहरी उत्पाद देश में प्रवेश कर गए। अंग्रेजों का जमाना था, अंग्रेज जो देते गए लोग लेते गए और अंग्रेजी पद्धति अपनाते चले गए। परिणाम स्वरूप देशज पारंपरिक तकनीक धीरे धीरे कम होती चली गई। तो भारत की जो अपनी देशज चीज़ें थी वो नष्ट होती चली गई। इसलिए लोग गरीब भी होते चले गए ना, क्योंकि भारतीय चीज़ें भारत में बनती थी, भारत में उपयोग होती थी, इकोनॉमी भारत के अंदर चलती थी। अंग्रेजों ने आए, यहाँ से कच्चा पदार्थ ले जाते थे, पक्का बना कर लाते थे, बेचते थे, मुनाफा कमाते थे, तो यहाँ का पैसा बाहर जाने लगा, देश गरीब होता चला गया। लेकिन आज भी देश के लोग इस बात को नहीं समझ पाए हैं। आज भी चाइनीज सामान खरीदने में भारत के लोग सबसे आगे हैं। भारतीय पटल पर आधुनिक विज्ञान 19वीं शताब्दी के अंतिम भाग में उभरा। ठीक है, मतलब 1890 के आ, के आसपास में ये उभरता चला गया। 19वीं शताब्दी के मध्य तक यूरोपीय वैज्ञानिक भारत में आने लगे और आधुनिक रसायन का विकास होने लगा। ठीक है, तो जो यूरोप से आते गए उन्होंने आधुनिक परंपरा को आगे बढ़ाते चले गए। उपरोक्त वर्णन से आपने जाना कि रसायन द्रव्य के संगठन, संरचना, गुणधर्म और परस्पर क्रिया से संबंधित है। ठीक है, आ, कि रसायन जो है, रसायन शास्त्र द्रव्य के संगठन <clears throat> मतलब पदार्थ कैसे बने हुए हैं, उनकी संरचना कैसी है, उनके रासायनिक भौतिक गुणधर्म क्या है, वो आपस में किस तरह से क्रिया करते हैं, इनसे संबंधित जो विज्ञान है वो रसायन विज्ञान है। पदार्थ के मौलिक अवयवों, परमाणुओं तथा अणुओं के मध्य से अच्छी प्रकार से समझा जा सकता है। ठीक है, परमाणु अणु आपस में किस प्रकार से क्रिया करते हैं और कैसे बने हुए हैं, ये पदार्थ के मौलिक गुण को नियंत्रित करते हैं। मतलब जिस प्रकार के परमाणु अणु वैसे पदार्थ। यही कारण है कि रसायन विज्ञान परमाणुओं तथा अणुओं का विज्ञान कहलाता है, है ना। यही चीजें तो हैं जो पदार्थों में है। क्या हम इन कणों, परमाणु अणुओं को देख सकते हैं, उनका भार माप सकते हैं और उनकी उपस्थिति को अनुभव कर सकते हैं? देखिए आज के डेट में माइक्रोस्कोप के जरिए सब पॉसिबल है, एक्सरे डिफ्रैक्शन के द्वारा ये सारी चीजें पॉसिबल है, पहले नहीं था, नेकेड आई से तो नहीं कर सकते। क्या किसी पदार्थ की निश्चित मात्रा में परमाणु और अणुओं की संख्या ज्ञात कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आप जो मोलर द्रव्यमान निकालते हैं, मोलर संख्या निकालते हैं, वही तो है आज जो आधुनिक तकनीक है। और क्या हम इन कणों की संख्या उनके द्रव्यमान के मध्य मात्रात्मक संबंध प्राप्त कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं कि कितना द्रव्यमान है, अगर एक मोल द्रव्यमान है तो उसमें कितने कण हैं, six point zero three twenty ten to power twenty three कण है, ऐसे हम जानते हैं। तो इनके बीच में हम संबंध निकाल सकते हैं। इस इकाई में हम ऐसे ही कुछ प्रश्नों के उत्तर जानेंगे, हमने पहले ही जान गए हैं, है ना। इसके अतिरिक्त हम यहाँ पर यह भी वर्णन करेंगे कि किसी पदार्थ के भौतिक गुणों को उपयुक्त इकाइयों की सहायता से मात्रात्मक रूप से किस प्रकार दर्शाया जा सकता है। जैसे लंबाई है तो मीटर में, किलोमीटर में कैसे दर्शाते हैं, वजन है, ये सब चीज़ों को हम कैसे इकाइयों के द्वारा दर्शाते हैं, इस चीज़ को हम इस इकाई में आगे पढ़ने वाले हैं। ठीक है बॉस, तो अब हम नेक्स्ट क्लास में रसायन विज्ञान का महत्व पढ़ेंगे और बाकी चीज़ें आगे बढ़ाएंगे। तो चूंकि ये मेरा पहला लेक्चर था हिंदी का भी, इंग्लिश का भी मैंने पहला लेक्चर दे दिया है, तो अगर आप हिंदी के हैं तो हिंदी में देखिए, इंग्लिश के तो इंग्लिश में देखिए, और कृपया अपने दोस्तों में जरूर सर्कुलेट कर दीजिए, क्योंकि मुझे कुछ बच्चों ने मैसेज किया कि सर हिंदी में मटेरियल इंटरनेट में अवेलेबल नहीं है, तो मैंने प्रयास किया आपको हिंदी में समझाने का, हिंदी में लिखने का। पूरा NCERT हिंदी का मैंने यहाँ पर चिपकाया हुआ है, आपको पूरे हिंदी में ग्यारहवीं बारहवीं की पूरी रसायन पढ़ाऊँगा और इंग्लिश में पढ़ाऊँगा। तो कृपया मेरी भी आप सहायता करें थोड़ी सी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और थोड़ा सा अपने दोस्तों में सर्कुलेट कर दें, इसको शेयर कर दें, फेसबुक व्हाट्सअप में शेयर कर दें, जिससे अधिक से अधिक लोग मेरे चैनल से जुड़ें और मेरा चैनल भी थोड़ा आगे बढ़ेगा और मैं भी थोड़ा अच्छे से काम यहाँ पर और कर पाऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं अगले क्लास में, है ना। Thank you, bye.